इस समय मुफ्तखोरी की बरसात हो रही है। कोई पॉलिटिकल पार्टी कह रहे हम पांच सौ रुपए में सिलेंडर देंगे, दूसरा पॉलिटिकल पार्टी कह रहे हम चार सौ रुपए में देंगे। एक पॉलिटिकल पार्टी कह रही हम आपके खाते में डेढ़ हजार रुपए भेजेंगे, दूसरी पॉलिटिकल पार्टी कह रही हम आपके खाते में दो हजार रुपए भेजेंगे। कोई कह रहा हम स्कूटी देंगे, कोई कह रहा हम लैपटॉप देंगे, कोई कह रहा हम स्मार्टफोन देंगे। और जबकि सच्चाई यह है कि भारत के ऊपर इस समय 200 लाख करोड़ का कर्जा है। जब मैंने पीआईएल फाइल किया था उस समय भारत के ऊपर 150 लाख करोड़ का कर्जा था। इस समय भारत के ऊपर जब मैं आज आपसे बात कर रहा हूं तो 200 लाख करोड़ का कर्जा है, यानी कर्जा बढ़ रहा है और मुफ्तखोरी बढ़ रही। कोई पॉलिटिकल पार्टी भारत में शुद्ध हवा देने का वादा नहीं कर रही है जो जीवन जीने के लिए जरूरी है। शुद्ध पानी देने का वादा नहीं कर रही है जो जीवन जीने के लिए जरूरी है। सरकारी स्कूलों को सुधारने का वादा नहीं कर रही है कि कम से कम लोगों को सस्ती शिक्षा मिल जाए। सरकारी हॉस्पिटल को सुधारने का वादा नहीं कर रही है कि कम से कम लोगों को ठीक से इलाज मिल जाए। कोई पॉलिटिकल पार्टी भ्रष्टाचार खत्म करने का वादा नहीं कर रही है। कोई पॉलिटिकल पार्टी न घूसखोरी खत्म करने का वादा कर रही है, न जमाखोरी खत्म करने का वादा कर रही है, न मिलावटखोरी खत्म करने का वादा कर रही है, न कालाबाजारी खत्म करने का वादा कर रही है। कोई पॉलिटिकल पार्टी नशा तस्करी खत-, खत्म करने का वादा नहीं कर रही है। अश्लीलता के खिलाफ कठोर कानून बनाने का वादा नहीं कर रही है। नशा नियंत्रण का वादा नहीं कर रही है। कोई पॉलिटिकल पार्टी धर्मांतरण नियंत्रण का वादा नहीं कर रही है, जनसंख्या नियंत्रण का वादा नहीं कर रही है। जो काम फ्री में हो सकते हैं, जो कानून फ्री में बन, बन सकते हैं और जिससे पूरे देश को फायदा होगा, वो कोई भी पॉलिटिकल पार्टी इसका वादा नहीं कर रही है। पुलिस रिफॉर्म का वादा कोई पॉलिटिकल पार्टी नहीं कर रही है, जुडिशियल रिफॉर्म का वादा कोई पॉलिटिकल पार्टी नहीं कर रही है, इलेक्शन रिफॉर्म का वादा कोई पॉलिटिकल पार्टी नहीं कर रही है, एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म का वादा कोई पॉलिटिकल पार्टी नहीं कर रही है, टैक्स रिफॉर्म का वादा कोई पॉलिटिकल पार्टी नहीं कर रही है। भारत में पुलिस सिस्टम को बढ़िया बनाने का, बेस्ट पुलिस सिस्टम बनाने का वादा कोई नहीं कर रही है। जस्टिस विद इन ईयर का कोई वादा नहीं कर रही है। वादा क्या हो रहा है? हम तुमको पैसा देंगे, हम तुमको ये मुफ्त में देंगे, हम तुमको ये मुफ्त में। और जबकि सच्चाई है, कोई भी पॉलिटिकल पार्टी अपने चंदे से एक रुपए का सामान नहीं देती। ये जो बड़े-बड़े वादा करते हैं नेता, अपने जेब से, अपनी तनख्वाह से एक रुपए नहीं देते। आप ही का पैसा, आपका टैक्स का पैसा जो आप इनकम टैक्स में देते हैं, जो आप जीएसटी में देते हैं, जो आप रोड टैक्स में देते हैं, जो आप टोल टैक्स में देते हैं, उसी पैसे से आपको देके आपको यह साबित किया जा रहा है हम दे रहे हैं। पैसा भी आपका और आप ही को यह कहा जा रहा है कि हम आपको दे रहे हैं। सच्चाई तो यह पैसा आप ही का है। आखिर इस देश में हवाला का इतना कारोबार हो रहा है, उसको खत्म करने का वादा क्यों नहीं कर रही है? हवालाबाजी होती है, कबूतरबाजी होती है, घटत-, घटतौली होती है, नक्काली होती है, फिरौती होता है, अपहरण होता है, इसको खत्म करने का वादा क्यों कोई पॉलिटिकल पार्टी क्यों नहीं कर रही है? नशा तस्करी, मानव तस्करी, सोना तस्करी, चंदन तस्करी, अवैध हथियार का कारोबार चल रहा है, इसको खत्म करने का कोई भी पॉलिटिकल पार्टी वादा नहीं कर रही है। कोई भी पॉलिटिकल पार्टी माओवाद, नक्सलवाद, अलगाववाद, आतंकवाद को खत्म करने का वादा नहीं कर रही है। कोई भी पॉलिटिकल पार्टी लव जिहाद रोकने का, लैंड जिहाद रोकने का, मजार जिहाद, दरगाह जिहाद और ये जो इस तरीके से मजहबी उन्माद फैल रहा है, इसको रोकने का वादा नहीं कर रही है। कोई भी पॉलिटिकल पार्टी सड़क माफिया, रेल माफिया, सट्टा माफिया, बालू माफिया, खनन माफियाओं का जो कारोबार चल रहा है, इसको खत्म करने का वादा नहीं कर रही है। कोई भी पॉलिटिकल पार्टी कोचिंग माफियाओं का, ड्रग माफियाओं का और ये फार्मा माफियाओं का जो पूरा मकड़ जाल चल रहा है, इसको वादा नहीं कर रही है। कोई भी पॉलिटिकल पार्टी ये नहीं कह रही कि हम भारतीय शिक्षा को बढ़ाएंगे, भारतीय चिकित्सा व्यवस्था को बढ़ाएंगे, विदेशी गुलामी का नाम हटाएंगे, गुलामी का निशान हटाएंगे, गुलामी की परंपरा हटाएंगे, गुलामी का रीति रिवाज हटाएंगे, जबकि इनमें कोई पैसा नहीं लगेगा। जहां पैसा देना है उसका वादा कर रहे हैं। जानते हैं क्यों? क्योंकि स्मार्टफोन खरीदेंगे आपको देने के लिए, उसमें 20% कमीशन मिलेगा। स्कूटी जब खरीद के आपको देंगे उसमें 20% कमीशन मिलेगा। जो कुछ आपको देने वाले हैं उसमें सब में 20% कमीशन लेने वाले हैं। सड़क बन, बनती है क्योंकि 20% कमीशन मिलता है, हाईवे बनता है 20% कमीशन मिलता है, हॉस्पिटल बनाते हैं 20% कमीशन मिलता है, स्कूल बनाते हैं 20% कमीशन मिलता है। तो जहां जहां पैसा मिलता है, जहां कमीशन मिलता है, वो सारे कारोबार होते हैं। लेकिन कानून बनाने की बात हो नहीं हो रही है। एक भारत में नागरिकता संहिता बनाने की बात नहीं हो रही है, जिस तरीके से देश विरोधी बातें हो रही हैं, इनकी नागरिकता छीनने के लिए कानून बना दिया जाए ना, उसकी कोई, उसकी कोई चर्चा नहीं। कोई भी पॉलिटिकल पार्टी भारत में एक धरोहर संहिता की बात नहीं कर रही है। कोई पॉलिटिकल पार्टी ये नहीं कह रही गुलामी का नाम हटाओ और जितने भी सड़क मोहल्ले गलियां विदेशियों के नाम पे है, आक्रांताओं के नाम पे है, इनको रीनेम करो। नहीं, कोई पॉलिटिकल पार्टी इस बात का वादा नहीं कर रही है कि जो आक्रांताओं के द्वारा तोड़े गए हमारे मठ मंदिर थे उनको, उनका दोबारा रिस्टोर किया जाए। कोई पॉलिटिकल पार्टी इस बात का, इस बात पे कुछ नहीं कह रही है कि जो ये 4 लाख मठ मंदिर सरकार के कंट्रोल में है इनको फ्री करिए। जैसे चर्च फ्री है, मस्जिद फ्री है, ऐसे मंदिर भी फ्री होना चाहिए। इसका वादा कोई पॉलिटिकल पार्टी नहीं कर रही है। जानते हैं क्यों? क्योंकि आप जाति के आधार पर बटे हुए, आप भाषा के आधार पर बटे हुए, आप क्षेत्र के आधार पर बटे हुए, आप दल गुलाम हैं, आप पॉलिटिकल पार्टियों के गुलाम हैं। आपको पॉलिटिकल पार्टियों ने गांधीवाद की अफीम खिला के, समाजवाद की अफीम खिला के, जाति की अफीम खिला के, भाषा की अफीम खिला के, क्षेत्र की अफीम खिला के आपको नशेड़ी बना दिया। आप इसमें ऊपर उठ के सोच ही नहीं रहे। आप कहते हैं कि हम राष्ट्र के लिए बड़े हम सच्चे हैं, सच्चाई यह है कि आप दल गुलाम हैं, आप राष्ट्र के लिए सोचते ही नहीं। और वो पॉलिटिकल पार्टियों ने धीरे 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 आपके दिमाग में डाल दिया है। अरे 200 लाख करोड़ का कर्जा है, इसके बावजूद इतना सब देने की बात हो रही है।
पॉलिटिकल पार्टियों का फेलियर है। आज की डेट में 80 करोड़ भारत में लोग गरीब हैं, 80 करोड़ लोगों को मुफ्त में राशन दिया जा रहा है। यह गर्व की बात नहीं, शर्म की बात है। जनसंख्या नियंत्रण कानून की बा, बात ही नहीं हो रही। भारत की 50 परसेंट समस्याओं का मूल कारण जनसंख्या विस्फोट है। छियासी हजार बच्चे रोज पैदा हो रहे हैं, इतना दुनिया में कहीं नहीं पैदा होते। एक कठोर जनसंख्या नियंत्रण कानून बना दिया जाए, कंट्रोल कर दिया जाए अगर पॉपुलेशन को, तो गरीबी कम होगी, बेरोजगारी कम होगी, कुपोषण कम होगा, प्रदूषण कम होगा, एयर पोल्यूशन कम होगा, वाटर पोल्यूशन कम होगा, नॉइज पोल्यूशन कम होगा, अपराध कम होगा, सब कुछ कम होगा। 50 परसेंट समस्याओं का समाधान हो जाएगा अगर जनसंख्या के खिलाफ कठोर कानून बन जाए। और जनसंख्या नियंत्रण कानून बनाने की कोई लागत भी नहीं है, लेकिन उसका वादा कोई नहीं कर रही। 50 परसेंट समस्याओं का मूल कारण भ्रष्टाचार है। थाने दलाली के अड्डे बने हुए हैं, तहसील दलाली का अड्डा बनी हुई है, आपके डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में न्याय बिक रहा है, पैसा ले लेके लोग न्याय दे रहे हैं, पैसा ले लेके लोग जजमेंट दे रहे हैं, सब कुछ भ्रष्टाचार से चल रहा है। इसके बावजूद भ्रष्टाचार खिलाफ कठोर कानून बनाए कोई वादा नहीं कर रहा। क्यों? क्योंकि आप डिमांड नहीं करते। आपको पॉलिटिकल पार्टियों ने समाजवाद, वामपंथ और राष्ट्रवाद और गांधीवाद, अंबेडकरवाद, लोहियावाद, पेरियारवाद की अफीम खिला दिया है और आप उस अफीम में मस्त हो गए। आपको इस बात की चिंता ही नहीं है कि हमारे देश में भ्रष्टाचार खत्म क्यों नहीं हो रहा। जब सिंगापुर में भ्रष्टाचार नहीं है, दुबई में भ्रष्टाचार नहीं है, जापान में भ्रष्टाचार नहीं है, तो हमारे देश में क्यों नहीं होना चाहिए? आप कभी इस बात सोचते ही नहीं है कि आखिर सिंगापुर के गवर्नमेंट हॉस्पिटल बदहाल क्यों नहीं है, जापान के गवर्नमेंट हॉस्पिटल बदहाल क्यों नहीं है, दुबई के गवर्नमेंट हॉस्पिटल बदहाल क्यों नहीं है, अमेरिका के गवर्नमेंट हॉस्पिटल बदहाल क्यों नहीं है, भारत के बदहाल क्यों है? भ्रष्टाचार। लेकिन भ्रष्टाचार के खिलाफ आपको कठोर कानून चाहिए नहीं, ना वो पॉलिटिकल पार्टी वादा करती है, ना आप डिमांड करते हैं, आप खुद ही बटे हुए। आपने कभी सोचा ही नहीं है कि आखिर जापान के सरकारी स्कूल, सिंगापुर के सरकारी स्कूल, कोरिया के सरकारी स्कूल, अमेरिका के सरकारी स्कूल इतने अच्छे क्यों हैं, भारत के सरकारी स्कूल बदहाल क्यों हैं? आपको चाहिए नहीं। मैं आपसे हाथ जोड़ के निवेदन करता हूं, ये पॉलिटिकल पार्टियां आपको अलग अलग जुमले दे के, अलग अलग नारे दे के, अलग अलग तरीके दे के केवल आपको भ्रमित कर रही हैं। और आप देख लीजिए, मुलायम सिंह परिवार इस समय बीस हजार करोड़ से ज्यादा के मालिक बन चुका है। जिस दिन प्रॉपर्टी आधार से लिंक हो जाएगी, पता चलेगा कि मुलायम सिंह के जो पूरा कुनबा है उसकी सारी भारत में और विदेश में अगर सारी प्रॉपर्टी मिला दीजिए, बीस हजार करोड़ के आसपास हो जाएगी। गांधी परिवार पचास हजार करोड़ का मालिक है, नामी बेनामी मिला के। आप अब्दुल्ला परिवार देख लीजिए, करोड़ों का मालिक, स्टालिन परिवार करोड़ों का मालिक, गांधी परिवार करोड़ों का मालिक, केजरीवाल परिवार करोड़ों का मालिक, हुड्डा परिवार करोड़ों का करो, करोड़ों का मालिक, चौटाला परिवार करोड़ों का मालिक, बादल परिवार करोड़ों का मालिक, बहन जी करोड़ों की मालिक, दीदी करोड़ों की मालिक, सोरेन परिवार करोड़ों का मालिक। ये सारी पॉलिटिकल पार्टियां केवल पैसे कमा रही हैं, लूट रही हैं इस देश को, आपको केवल झुंझुना दे रही हैं, आपको केवल एक नारा दे रही हैं।
आपको दिखाने के लिए कई बार आपस में तू तू मैं मैं भी करती हैं, आपको दिखाने के लिए कई बार आपस में आरोप प्रत्यारोप भी करती हैं, तू चोर मैं सिपाही वाला खेल खेलती हैं, नूरा कुश्ती करती हैं, बतौलेबाजी करती हैं, एक दूसरे के ऊपर आरोप लगाती है, लेकिन किसी को सजा हो रही है क्या? इतने अब भ्रष्टाचार हो चुके, टू जी घोटाला, कॉमनवेल्थ घोटाला, कोयला घोटाला, इतना सब कुछ हो गया, लेकिन चूंकि कानून नहीं बदला तो किसी को सजा नहीं हुई। इतने सारे हत्याएं हो चुकी हैं, सर तन से जुदा हो चुका, किसी को फांसी हुई क्या? कश्मीर में जिन लोगों ने नरसंहार किया था उनको फांसी हुई क्या? जिन लोगों ने मणिपुर में नरसंहार किया उसमें से कितने लोगों को सजा हो गई? आपको मुझे नहीं लगता किसी को होने वाली। सिख दंगा हुआ था इतना बड़ा, किसी को सजा हुई क्या? क्योंकि कानून ही नहीं बदला। अरे सबसे इंपॉर्टेंट है कानून बदलना, व्यवस्था बदलना, जिसकी कोई लागत नहीं होती, लेकिन उसका कोई वादा ही नहीं करती। जहां पैसा, जहां आपका पैसा खर्च करना है उसका सब वादा कर रहे हैं। तो अगर आप वास्तव में इस देश की चिंता कर रहे हैं तो police reform, judicial reform, election reform, education reform, tax reform की मांग करिए, नहीं तो ये झुंझुना आपको बजाते रहेंगे, आप उस झुंझुना सुनते रहेंगे।